गुड़ खाकर पानी पीने से जानिये क्या क्या है इनके अनेकों चमतकार दोस्तों पहले लोग गुड़ का ही सेवन करते थे गुड़ के फायदे जानकर आप भी हैरान में पढ़ जाएंगे हालांकि क्योंकि तब लगबक सभी घरों में गुड़ पनाया जाता था पर बाद में अंग्रेयों ने चीनी का उत्पादन करने के लिए घर में गुड़ बनाना पिर्तिवन्दित कर दिया था गुड़ में बहुत सारे औस दिये गुड़ विद्धमान होते हैं जो सायदी आपको पता होगा जिस वयसे लोग आज भी चीनी का उपयोग करते आ रहे हैं आपको बता दें कि चीनी एक धीमी मात्रा का जहर है जो सरीर को धीरे धीरे खत्म करती है पर गुड़ में कई ऐसे तत्वर समायत होते हैं जिससे सरीर को बहुत अधिक फायदे होते हैं अगर आप रोया ना खाली पेट गुड़ खाकर एक गलस गुनगोना पानी पीते हैं पेट में गैस, ऐसे डिटी, पेट, दर्द, कबज, इत्यादी समस्यां जड़ से खत्म होती हैं तो चली दोस्तों जानते हैं गुड़ खाने से क्या-क्या फायदे मिलते हैं खटी ढकारें आने या पेट की अन्य समस्यां में गुड़ में काला नमक मिलाकर चाटने से लाव होता है इसके अलावा यह तंत्र का, तंत्र को मजबूत करने में काफी सायक होता है वजन कम करने के लिए भी गुड़ का प्रियोग किया जा सकता है सरीर में जल के अब धारान को कम करके सरीर के वजन को नियंत्रित करता है पेट की समस्या, जी हाँ, गुड़ पेट की समस्यां से निबटने के लिए एक भेद आसान और फायदे मन दुपाय है यह पेट में गैस बनना और पाचन क्रिया से जुड़ी अन्य समस्यां को हल करने में भेद लाबदाय है खाना खाने के बाद गुड़ का सेवन पाचन में सहयोग करता है सर्दी होने पर सर्दी के दिनों में यह सर्दी होने पर गुड़ का पिरयोग आपके लिए अमरत के समान होगा इसकी तासीर गर्म होने के कारण यह सर्दी जुकाम और खास तोर से कफ से आपको रहात देने में मदद करेगा इसके लिए दूर दिया चाय में गुड़ का प्रयोग किया सकता है और आप इसका कारा भी बना कर ले सकते हैं मौासों की समस्या दूर करने में पिर्टी दिन थोड़ा सा गुड़ खाने से मौासों की समस्या नहीं होती और तोचा में चमक आती है ये आपकी तुचा की समस्या को आंतरिक रूप से धीक करने मदद करता है आइरन की कमी होने पर शरीर में आइरन की कमी होने पर गुड़ आपकी काफी मदद कर सकता है गुड़ आइरन का एक अच्छा और सुलब इसुरोत है एनी मिया के रोगियों के लिए भी गुड बेयत फाइदमन्द होता है जोडों में दर्द की समस्या होने पर गुड का अधरक के साथ प्रयोग काफी लाबदायक सिद्ध होता है पिर्ति दिन गुड के एक तुकडे के साथ अद्रक खाने से जोडों के दर्द में आरा मिलता है भूख बढ़ाने में भी अगर आपको कम भूख लगती है तो आपकी इस समस्या का इलाज गुड के पास है गुड खाने से आपकी घुप खुलेगी और पाचन के रिया दुरुस्त होगी पीलिया में पीलिया हो जाने पर 5 ग्राम सौट में 10 ग्राम गुड मिलाकर एक साथ खाने से काफी लाब मिलता है गुड एक अच्छा मूर बूस्ट है यह आपके मूर को खुछ नुमा बनाने में मदद करता है इसके अलाबा माइगरेन की समस्या में भी गुड फायदा पहुंचाता है फिरते दिन गुड का सेवन करने से लाब होता है तो दोस्तो यह था हमारा आसका वीडियो आपको वीडियो पसंद आया हो तो उसे ज्यादा से यादा लोगों के साथ शेयर करें वीडियो को लाइक करें और हमारे यूटूब चैनल को अभी सब्सक्राइब कर लें जिससे की नहीं नी वीडियो नहीं जानकारिया आप तक मैं आपके लिए फिल लाओं कोच असल वीडियो तब तक के लिए दोस्तों बाई बाई